हे गाइस वल्कम बाइक तुमाइचांद आइस कॉल अगल और मैं हूं कांग्शास हूं गाइस आज की वीडियो कंपेरिजन वीडियो है जिसमें मैं कंपेर करने वाली हूं मामा अर्ट की न्यूली लाउंच हाइड्रा जेल इंगेन संस्थीम की वाउस्किन साइंस की संस्थ वाउस्किन साइंस वाला वो है SPF 55 आन मामा आर्ट आपको पता है इस एक वैरियंट में लॉइंच होई है जिसमें आपको SPF 50 प्लस PA++++ संप्रटिक्शन मिलता है इस इस पर्टिकूलर इस कंपैरिजन की मेरे बहुत सारी रिवेस्ट आ ठारी ती इसलिए आज मैं आप दोनों की डीटेल रिव्यू वीडियो आपको अलड़ी मेरे चैनल मिल जाएगी नीचे दिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप रिव्यू लिंक देख सकते हैं तो यह सिर्फ कमपैरिजन वीडियो है तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके प्राइस से जो कि काफी जादा study है और compact और travel friendly है छोटी सी bottle है छोड़ोटी सी tube है तो इसलिए आप इसे अपने एक handbag में भी carry कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है sunscreen आपको reapply करने की जुरत पड़ती है इसके साथ साथ guys अगर हम differences की बात करें तो wow skin science में तीन variant आपको मिलते हैं यह आपको SPF 35, 45 और 55 में मिलती है जबकि mama art की जो newly launched sunscreen है उस सिर्फ और सिर्फ आपको 50 SPF के साथ मिलती है इसके साथ guys wow skin science वाली आपको water resistant भी देती है जबकि mama art के साथ आपको यह जो एक property है यह जो एक feature है यह आपको नहीं मिलता है दोनों के दोनों ही जो product है वो 100% vegan है dermatologically tested है किसी में भी पहला भी sulphate mineral oils या फिर्फ रेकॉंस नहीं है तो डोनों के दोनों ही suitable for all skin type है दोनों ही जो product है आपको broad spectrum के साथ मिलता है मतलग यह UVA और UVB दोनों से ही आपकी skin को product करेंगे आपको अगर थोड़ा सा बताना जाओं तो UVA rays जो होती है वो आपके लिए जादा खतरनाक होती है क्योंकि यह आपकी skin के inner most layer तक penetrate करके चली जाती है जिसकी वयसे आपकी skin में elasticity कम हो जाती है dehydration के आपको problem होती है और premature aging भी आपको UVA rays की वयसे देखने के लिए मिलती है अगर UVB rays की बात करें तो UVB rays सर्फ आपकी skin के outer most layer को effect करती है जिसकी वयसे आपको sunburn और tanning की problem होती है त तो काई अब बात कर लेते हैं इन दोनों की ही consistency की mama earth वाला जो है जैसे कि आप नाम से ही समझ गए होंगे यह gel form में आता है देखने में आपको भले white color की creamy consistency लगे लेकिन यह तुरंत melt हो जाती है बहुत ज्यादा watery लगती है और जब आप अपने इसे face पे लगाते हैं तो एक अपने में क्रीमी फॉर्म में आती है लेकिन यह भी बहुत ज्यादा light weight है और बहुत easily melt के आपकी skin में आप जाती है लेकिन दोनों में ही अंतर यह है अगर आपकी स्कीन भी extremely oily है और मैं hot weather की बात कर रहे हूं तो यह चिप चिप करने लगती है 10-15 minute के बाद की wow skin science के साथ य नहीं है यह wow skin science वाली है यह sweat proof है और इसके साथ साथ water resistance के साथ मिलती है और oil production को भी control रगती है 5-6 घंटे तक भी यह आपकी skin को वैसा ही fresh रखती है जैसा कि morning में आप घर से निकलते हो तो आपको क्या करना है अगर आपको mama earth वाली sunscreen यूज करनी है तो आपको sunscreen लगाने के बा वा उसके बाद दोनों की एकदम similar effect देंगी अब बात कर लेते हैं दोनों के ही key ingredient की mama earth के key ingredient में शामिल है aloe vera and raspberry extract aloe vera आपको soothing property देता है और raspberry extract natural sun blocker है अगर हम वाल्सकिन science की बात करें तो इसके key ingredient में शामिल है raspberry extract, carrot seed extract, avocado oil and almond oil almond oil rich in vitamin E होता है, avocado oil natural sunscreen होता है और carrot seed extract rich in vitamin E and vitamin E होता है जो सारी सारी चीज़े मिलके naturally आपके skin को photo damage से बचाती है, sun tanning से बचाती है और कुछ जो इसमें raspberry extract है वो natural sun protection के साथ आपको मिलता है इसके साथ है आपकी skin को naturally moisturize भी रखती है दोनों के लिए आपको 50 gram के quantity 399 रुपीज में मिलती है तो यह हो गए इन दोनों के कुछ कुछ similarities और कुछ कुछ differences आप बात कर लेते हैं मेरे personal experience की तो guys जो mama art की newly launched hydra gel Indian sunscreen है वो भी मैं काफी time से अभी use कर रहे हूँ करीब मुझे 4-5-6 दिन हो गए इसे use करते हुए और यह मुझे बहुत जादा अच्छी लगी इसकी खास बात यह है कि इसका जो formula है बहुत जादा lightweight है लेकिन इसके साथ drawback यह है कि यह जो oil production है उसे बढ़ा देती है और face को चिप चिप कर देती है तो इसलिए जब ही मैं यह sunscreen लगाती हूँ इसके बाद में थोड़ा सा loose powder लगा लेती हूँ जबकि अगर हम wow skin science की बात करें तो वह मुझे परसली जादा अच्छी लगी क्योंकि सबसे पहली बात तो यह है आपकी ingredient में दोनों के अंतर देख सकते हैं और इसके साथ साथ वह water resistant है फ्रेश रखती है काफी लंबे टाइम तक और oil और sweat proof है तो इसलिए मुझे परसली wow skin science वाली जादा अच्छी लगी लेकिन दोनों ही product बहुत जादा amazing है अगर आपकी skin sensitive भी हो तो दोनों ही बहुत अच्छे से आपकी skin पर काम करेंगे और दोनों ही आपको SPF के साथ मिलते हैं broad spectrum के साथ मिलते हैं सिर्फ और सिर्फ drawback ये है मामा अर्क कर सिर्फ और सिर्फ एक version launch हुआ है जबकि wow skin science में आपको 35, 45 और 55 सारे SPF मिलते हैं अगर आप ये जानना चाहते हैं कि SPF क्या होते हैं किसे कितना SPF लेना चाहिए संस्क्रीन कभ यूज़ करनी चाहिए कभ नहीं तो आप जाके नीचे review link में wow skin science वाली मेरी संस्क्रीन की video देख सकते हैं उसमें मैंने सारे के सारे संस्क्रीन से related questions के आपको answer दिये हैं और इसके साथ साथ जितने भी मेथ है संस्क्रीन के बारे में वो सब भी मैंने आपको बताएं उस video में so yeah that's all for today's video see you bye bye